प्लीज सब्स्क्राइब एंड सेल स्वनु आप सबको नमस्कार सत्रियकाल आज पूरा देश देख रहा है हमारे देश का किसान कड़ी थंड में रात को आस्मान के नीचे खुली सड़क पे सो रहा है यह सोच के सारी रात नीन नहीं आती आज कोई भी देश वक्त यह देख के चैन के नींद नहीं सो सकता यह लड़ाई सिर्फ हमारे किसान भाईयों के नहीं है यह हम सब की लड़ाई है जरा सोचिये जो दो वक्त की रोटी हम खाते हैं वो हमारे किसान भाईयों की महनत की उगाई हुई होती है हम सब को इस लड़ आपके मुख्यमंत्री ने मुझे आरोप लगाए कि दिल्ली में मैंने ये काले कानून पास कर दिये इतने नाजुक मौके पे भी इस तरह की गिरिवी राजनीती कैप्टन साथ कैसे कर सकते हैं ये तो तीनों केंदर के कानून है जिस दिन राष्ट्रपती के इस इन तीनों का कानून पूरे देश में लागू हो गए अब ये किसी राज्य सरकार के उपर नहीं है कि वो इने लागू करेगी या ने करेगी अगर राज्य सरकारों पर होता तो देश भर से किसान केंदर सरकार से बात करने के लिए दिल्ली क्यों आते वो अपने अपने राज्य के मुख साथ को ये बात पता है तो फिर उन्होंने मुझे पर ये जूथे आरोप क्यों लगाए इसका एक बहुत बड़ा कारण है जब से हमने दिल्ली के नौ स्टेडियम को जेल बनाने से रोका है तब से केंदर की भाजपा सरकार मुझसे बहुत जादा नाराज है केंदर सरकार का पूरा प्लान था कि जब किसान दिल्ली आएंगे तो मैं उन्हें इन नौ स्टेडियम में डाल देंगे हमने स्टेडियम को जेल बनाने की इजाज़त नहीं दी तो वो लोग अब मुझसे बहुत नराज है मुझे पता है कि स्टेडियम को जेल बनाने के लिए मुझे कितना दबाव आया था किस किस का फोन नहीं आया लेकिन जिंदगी में कुछ ऐसे मौक्य आते हैं जब आप अपने जमीर के सुनते हो मतीजे की परवनी करते हैं क्या इन्हीं लोगों का आप पे दबाव है जो आप मुझे जुट्या रोप लगा रहे हो मुझे गालियां दे रहे हो बीजेपी की बोली बोल रहे हो बीजेपी के साथ ये दोस्ती निभा रहे हो या कोई दबाव है क्यूंकि आपके परिवार पे ED के केस चल रहे हैं आजकल और ED के नोटिस भी आ रहे हैं आजकल कैप्टन साथ के पास ये बिल रोकने के कई मौके आए पंजाब के लोग पूछ रहे हैं कि तब कैप्टन साथ ने इन बिलों को क्यूं नी रोका आज से देड़ साल पहले 2019 में केंद्र सरकार ने ये तीनों काले कानून बनाने के लिए कमिटी बनाई थी उस कमिटी में पता है कौन था उस कमिटी में कैप्टन साथ थे कैप्टन साथ पंजाब के लोग आपसे पूछ रहे हैं कि आपने उस कमिटी में इन काले कानूनों को क्यों नी रोका आपने कमिटी में एक बार भी इन काले कानूनों का विरोध क्यों नी किया आपने बाहर आके लोगों को क्यों नी बताया कि केंदर सरकार इतने खतरना कानून बनाने जा रही है कैप्टन साब आपके पास एक नी दो नी तीन नी इतने मौक्टे आए जब आप इन बिलों को रोक सकते थे आज पंजाब का किसान आपसे पूछ रहा है कि आपने ये बिल क्यों ने रोके आज दिल्ली की सहरद पे पंजाब का किसान है और देश की सहरद पे उसी किसान का बेटा पंजाब का जवान है अभी कुछ दिन पहले पंजाब के एक किसान सरदार कुलवन सिंग जी दिल्ली की सहरद पे बैठे हुए थे और खबर आई कि उनका बाइस साल का जवान बेटा सुखवीर सिंग बॉर्डर पे देश तिले शहीद हो गया इस सब के बीच जब कुछ लोग आएज इन किसानों को आतंकवादी बुलाते हैं देश द्रोही कहते हैं तो मैं सोचता हूं कि बाॉर्डर पर उन जवानों पर क्या बिटती होगी जिनके किसान माबाब को आतंकवादी कहा जा रहा है आज हम सब को तै करना होगा कि हम देश के किसानों के साथ है या उन्हें आतंकवादी कहने वालों के साथ है मेरी सभी देशवासियों से अपील है कि हर देश भक्त किसानों का साथ दे मेरी सभी आम आदमी पार्टी के लोगों से अपील है कोई राजनीती नहीं करनी सभी पार्टियों के लोगों के साथ मिलके भारतिय बनके किसानों के सेवा करनी है राजनीती करने को पूरी जिंदगी पड़ी है अभी बस सेवादार बनके सेवा करो हमें इस इनकलाब का ना राजनीती करन करना है और ना इस इंकलाब का राजनिती करन होने देना है मेरी केंडर सरकार से अपील है कि किसानों को सभी वांगे किसानों की तुरंत मानी जाएं और MSP की गारंटी को कानून में डाला जाएं कि की वांगे कि से अपील काई लुट है